Um.
हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? I hope you are doing well and enjoying your studies, isn't it? My name is ANJO and you are welcome to my channel. चलिए शुरू करते हैं। इस video lecture में हम लोग जानेंगे कि कार्बोकैटायंस क्या होते हैं और इनकी स्टेबिलिटी किस तरह से डिटरमाइन की जाती है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पे होप करके चल रहा हूँ कि आपको परमानेंट इफेक्ट जैसे इंडक्टिव इफेक्ट, हाइपरकंजुगेशन या मेसोमेरिक की बेसिक नॉलेज है, या इस चैनल से इनके रिगार्डिंग जो वीडियोस अपलोड हो चुके हैं उनको आप अच्छे से देख चुके हो। इसकी स्टेबिलिटी को डिस्कस करने से पहले हम ये देखते हैं कि carbocation की स्ट्रक्चर कैसी होती है। यहाँ पे carbocation की दो स्ट्रक्चर को मेंशन किया गया है, एक इसका टॉप व्यू है, दूसरा इसका साइड व्यू है। अगर carbocation की बात करें तो इसमें एक पॉजिटिव चार्ज कार्बन होता है और इसके साथ तीन ग्रुप जुड़े हुए रहते हैं। अगर इसके टॉप व्यू की बात करें तो इसमें तीन sp2 hybridise orbital hydrogen के साथ सिंगल बॉन्ड बनाने में यूज हो जाते हैं और इस कारण से जिस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है वहां पर एक वेकेंट पी ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है। किसी भी carbocation के कुछ बेसिक कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे नंबर वन, अगर इसके फॉर्मल चार्ज की बात करें तो इस पर फॉर्मल चार्ज प्लस वन होता है। नंबर सेकंड, carbocation पर किसी भी तरह का लोन पेयर यानी एलपी एब्सेंट होता है। नंबर थर्ड, अगर बॉन्ड पेयर की बात करें तो ये वो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो बॉन्ड बनाने में यूज होते हैं और एक बॉन्ड को बनाने में दो इलेक्ट्रॉन यूज होते हैं। टोटल यहाँ पे तीन बॉन्ड है, इसलिए इसके टोटल इलेक्ट्रॉन छह होते हैं। अगर पेयर की बात करें तो इसके बॉन्ड पेयर टोटल तीन हुए। नंबर फोर्थ, अगर स्टेरिक नंबर की बात की जाए तो steric number lone pair plus bond pair होता है। लोन पेयर इसमें जीरो है, बॉन्ड पेयर इसमें थ्री है, इसलिए इसका स्टेरिक नंबर टोटल थ्री होता है। और इसके स्टेरिक नंबर के बेस पे हम ये कह सकते हैं कि carbocation sp2 planar और फ्लैट स्ट्रक्चर वाला होता है। अगर इसके बॉन्ड एंगल की बात की जाए तो इसका बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का होता है, यानी कि इन दोनों के बीच में अगर हम एंगल की बात करें तो ये एंगल जो होगा 120 डिग्री होगा। इन सभी कैरेक्टर्स के बेस पर एक चीज तो हमको ये समझ में आ गई कि carbocation जो होता है इसके पास टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और ऑक्टेट रूल से इसके पास एट इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। इसका मतलब ये है carbocation यानी carbonium ion एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट इंटरमीडिएट होता है। carbocation की स्टेबिलिटी इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ ये वास्ट टॉपिक है, इसलिए carbocation की स्टेबिलिटी को हमने दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। आज इसका हम पार्ट फर्स्ट डिस्कस कर रहे हैं और इसके पार्ट सेकंड में हम लोग बेंजाइल carbocation की स्टेबिलिटी के साथ साथ कुछ ऐसे carbocation को भी डिस्कस करेंगे जिसमें हक्कल रूल यानी एरोमेटिक सिस्टम बन जाने के कारण स्टेबिलिटी एक्सेलरेट कर जाती है।
अब इसकी स्टेबिलिटी को समझने के लिए मान लो हमारे पास एक carbocation है जिसके साथ कोई ग्रुप आर जुड़ा हुआ है। अब इसकी स्टेबिलिटी इस बात पे डिसाइड होती है ये आर ग्रुप कौन सा है। तो इसकी दो कैटेगरी हो सकती है। पहली कैटेगरी में हम मान लेते हैं कि आर जो है वो ऐसा ग्रुप है जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग नेचर का है, यानी वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेता है। इस कारण से क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी होगी वो सभी आर के पास चली जाएगी, यानी कि carbocation पहले से इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट था और आर ने और इलेक्ट्रॉन खींच लिए, इस कारण से carbocation में इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी इंक्रीज हो जाएगी और जिस कारण से इसकी जो स्टेबिलिटी होगी वो डिक्रीज हो जाएगी। तो ऐसे कोई भी ग्रुप जो अपना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट शो कर सकते हैं, जैसे माइनस आई, माइनस एच और माइनस एम, इस तरह के इफेक्ट शो करने वाले जितने भी ग्रुप होंगे वो carbocation से इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करके उसको डिस्टेबलाइज कर देंगे। बिल्कुल इसका रिवर्स, अगर मान लो हमारे पास आर जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स हैं, तो ऐसे ग्रुप क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को carbocation की तरफ डोनेट करेंगे। ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और इसके डोनेशन से इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी जो थी, डेफिशिएंसी जो थी, वो दूर हो जाएगी। तो इस कारण से इसकी स्टेबिलिटी जो होगी वो इंक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे कोई भी ग्रुप जो कि प्लस आई, प्लस एच या प्लस एम जैसे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट रखते हैं, इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ा सकते हैं। अब इस कॉन्सेप्ट को ट्रिक से याद करने के लिए हम ऐसा लर्न कर लेते हैं कि जैसा चार्ज है वैसे ही इफेक्ट उसकी मदद करेंगे। जैसे यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज है, इसलिए जो पॉजिटिव इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप्स हैं वो इसकी हेल्प करेंगे, और मान लो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज होता तो जो नेगेटिव ग्रुप्स हैं वो इसकी हेल्प करते हैं। और अगर प्रीवियस video lecture के बेस पर इन तीनों इफेक्ट के ऑर्डर की बात करें तो इनमें सबसे डोमिनेंट इफेक्ट जो होगा वो प्लस एम इफेक्ट होता है, उसके बाद प्लस एच यानी हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट आता है, और सबसे least dominant plus I effect होता है। इसकी प्रायोरिटी का सीधा सा मतलब ये है कि जो मेसोमेरिक इफेक्ट होगा वो carbocation की सबसे ज़्यादा हेल्प करेगा और जो प्लस आई इफेक्ट होगा वो carbocation की लिस्ट हेल्प करेगा। इसी तरह से ये तीनों इफेक्ट carbocation की स्टेबिलिटी को डिक्रीज कर देते हैं, क्योंकि इसमें मेसोमेरिक इफेक्ट डोमिनेंट होता है, ये ज़्यादा उसकी स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेगा। इस कारण से ऐसे carbocation जिसमें माइनस आई इफेक्ट लगे हों वो माइनस एम या माइनस एच के कंपैरिजन में ज़्यादा स्टेबल होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंडक्टिव इफेक्ट की। इंडक्टिव इफेक्ट के प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि इंडक्टिव इफेक्ट को दो टाइप्स में बांटा जा सकता है, माइनस आई इफेक्ट और plus I effect. Minus I effect में वो ग्रुप्स या एटम होते हैं जो सिग्मा बॉन्ड इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेते हैं यानी विड्रॉल कर लेते हैं, और इसी तरह से प्लस आई इफेक्ट में वो ग्रुप या एटम होते हैं जो सिग्मा बॉन्ड इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं। यहाँ पर माइनस आई और प्लस आई दोनों इफेक्ट की सीरीज दी गई है। इन दोनों सीरीज में हाइड्रोजन एटम को रेफरेंस एटम माना गया है और इसके आई इफेक्ट को हम जीरो मान सकते हैं। इसी तरह से ये दोनों सीरीज डिक्रीजिंग ऑर्डर में दी गई है।
और इस video lecture में हमने ये देखा है कि carbocation इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट इंटरमीडिएट होता है। इसका मतलब ये हुआ कि माइनस आई इफेक्ट carbocation को नुकसान पहुंचाएगा क्योंकि उसमें से इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल कर लेगा, जबकि प्लस आई इफेक्ट carbocation की मदद करेगा, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके उसकी डेफिशिएंसी कम कर देगा। इसके साथ इंडक्टिव इफेक्ट के रिगार्डिंग सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमने ये नोट करी थी, इंडक्टिव इफेक्ट डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है। अगर इंडक्टिव इफेक्ट की बात करें, चाहे वो प्लस आई हो या माइनस आई हो, डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। यानी कि जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ती है उस ग्रुप का चाहे प्लस आई हो चाहे माइनस आई हो डिक्रीज हो जाता है। एग्जाम्पल नंबर वन, इस एग्जाम्पल में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि फर्स्ट carbocation में यहाँ पर तीन मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, जबकि सेकंड carbocation में यहाँ पर तीन सी डी थ्री ग्रुप लगे हुए हैं। अब एल्काइल ग्रुप के रिस्पेक्ट में हमको एक चीज ये ध्यान में रखनी है कि एल्काइल ग्रुप हमेशा प्लस आई इफेक्ट शो करता है। साथ में हमको ये भी देखना है कि एल्काइल ग्रुप रखने वाले carbocation में कहीं हाइपर कंजुगेशन तो नहीं है। जैसे इस carbocation में इस कार्बन के रिस्पेक्ट में जिसपे पॉजिटिव चार्ज है, एडजेसेंट वाला कार्बन अल्फा कार्बन कहलाता है। क्योंकि इस अल्फा कार्बन पर डायरेक्टली एच जुड़ा हुआ नहीं है, इसलिए इन दोनों तरह के carbocation में हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट एब्सेंट है और इसमें सिर्फ डिफरेंस एल्काइल ग्रुप का है। और इंडक्टिव इफेक्ट में हमने ये भी देखा था कि अगर मिथाइल यानी सी एच थ्री ग्रुप और सी डी थ्री ग्रुप का आपस में कंपैरिजन करा जाए तो सी डी थ्री ग्रुप का जो प्लस आई इफेक्ट होता है वो ज़्यादा डोमिनेंट होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि हाइड्रोजन के आइसोटोप में प्लस आई इफेक्ट उस आइसोटोप के मास पे डिपेंड करता है, और चूंकि मास जो होता है डी का एच से ज़्यादा होता है, इसलिए सी डी थ्री का प्लस आई इफेक्ट सी एच थ्री से ज़्यादा होता है। या हम ऐसा कह सकते हैं कि इसमें तीन सी डी थ्री ग्रुप लगे होने के कारण ये तीनों ग्रुप इलेक्ट्रॉन का ज़्यादा डोनेशन करते हैं, जबकि इसमें तीन सी एच थ्री ग्रुप होने के कारण इलेक्ट्रॉन का कम डोनेशन होता है। चूंकि ये ग्रुप एफिशिएंटली इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, इसलिए इस carbocation की जो डेफिशिएंसी होती है वो डिक्रीज हो जाती है। इसीलिए इन दोनों carbocation में से जो सेकंड नंबर का carbocation होता है इसकी स्टेबिलिटी फर्स्ट नंबर carbocation से ज़्यादा आती है। एग्जाम्पल नंबर सेकंड, इस एग्जाम्पल में अगर एफ एटम के इंडक्टिव इफेक्ट को देखें तो इसका माइनस आई इफेक्ट होता है, और इंडक्टिव इफेक्ट कैसा भी हो, चाहे माइनस आई हो चाहे प्लस आई हो, डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। चूंकि एफ इसमें माइनस आई का ग्रुप है इसलिए ये इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल कर लेता है। चूंकि ये डिस्टेंस डिपेंडेंट है, जहां पर carbocation और एफ के बीच में डिस्टेंस कम होगा वहां से ये ज़्यादा विड्रॉल करेगा, और जहां डिस्टेंस बढ़ता जाएगा इसका विड्रॉल कम होता जाएगा। अगर फोर्थ नंबर carbocation को देखें तो इसमें एफ एटम एब्सेंट है, बाकी सारा एल्काइल ग्रुप है। ये एल्काइल ग्रुप इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने का काम करता है। इसका मतलब ये है कि फोर्थ नंबर carbocation में इलेक्ट्रॉन के डोनेशन के कारण इसकी डेफिशिएंसी डिक्रीज हो जाएगी। इसलिए इन चारों में सबसे ज्यादा स्टेबल जो होगा वो फोर्थ नंबर का carbocation होगा। इसके बाद अगर इन तीनों को हम देखें तो इसमें सबसे ज्यादा फ्लोरीन नजदीक होने के कारण इस carbocation से इलेक्ट्रॉन को ज्यादा विड्रॉल कर लेगा। Carbocation इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, यानी कि इन तीनों में सबसे ज्यादा लीस्ट स्टेबल ये हो जाएगा, और जबकि इन तीनों में डिस्टेंस ज्यादा होने के कारण सबसे ज्यादा स्टेबल ये हो जाएगा। तो इसकी जो स्टेबिलिटी का ऑर्डर आएगा, फोर्थ सबसे ज्यादा, फिर three number, then second number और फर्स्ट नंबर सबसे पीछे होगा। एग्जाम्पल नंबर थर्ड, इस एग्जाम्पल में दोनों carbocation में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है, यहाँ NO2 group present है, यहाँ NH3 positive group present है। अगर इन दोनों के इफेक्ट को देखें तो दोनों ही माइनस आई की कैटेगरी के इफेक्ट होते हैं, यानी दोनों ही क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ विड्रॉल करेंगे और carbocation को डिस्टेबलाइज कर देंगे। अब इन दोनों में से डोमिनेंट इफेक्ट किसका है, सीरीज के अकॉर्डिंग डोमिनेंट इफेक्ट NH3 positive का होता है, इसलिए ये ग्रुप जो होगा वो carbocation से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को विड्रॉल करेगा। इसी कारण से इस carbocation में इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी और ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी, इसलिए इन दोनों carbocation में से जो फर्स्ट नंबर का carbocation होगा इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा आएगी। Number second, hyper conjugation effect. Previous video lecture में हमने देखा है कि carbocation का जो एडजेसेंट कार्बन होता है, जिसको हमने अल्फा कार्बन कहा था, अगर ये सैचुरेटेड है, यानी कि अगर ये sp3 hybridise है और इस पर कम से कम एक हाइड्रोजन या इसका आइसोटोप प्रेजेंट है, ऐसी कंडीशन में ऐसा carbocation hyper conjugation effect show कर सकता है। और वहां पे हमने ये भी देखा था कि carbocation की स्टेबिलिटी हाइपर कंजुगेशन पे डिपेंड करती है और इसके अल्फा एच की संख्या पर डिपेंड करती है। अल्फा एच अल्फा कार्बन पर प्रेजेंट हाइड्रोजन की संख्या है और किसी भी carbocation की stability directly proportional to number of alpha H होता है। जितने ज्यादा उसमें अल्फा एच होंगे उसमें उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी होगी। इसका मेन रीजन क्या है? इसका मेन रीजन है कि हाइपर कंजुगेशन के दौरान जो आर एस बनती है, जिसे हम हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर या फिर हाइड्रोजनेटिव स्ट्रक्चर कह सकते हैं, उनकी संख्या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है अल्फा एच के नंबर पे। इसका मतलब जितना अल्फा एच की संख्या ज्यादा होगी उतनी ज्यादा हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर बनेगी, उतना उस carbocation की स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। क्योंकि कोई भी alkyl group plus I effect भी शो कर सकता है, अगर इसमें हाइपर कंजुगेशन भी इफेक्ट शो हो रहा है तो ऐसी कंडीशन में अगर इनके प्रायोरिटी की बात करें तो plus H effect plus I effect से ज्यादा डोमिनेट होता है। एग्जाम्पल नंबर फोर, इस एग्जाम्पल में डिफरेंस एल्काइल ग्रुप की संख्या के साथ साथ हाइपर कंजुगेशन का भी है। अगर हम एल्काइल ग्रुप के रिस्पेक्ट में बात करें और प्लस आई इफेक्ट को देखें तो प्लस आई इफेक्ट दोनों ही carbocation में होता है, बट फर्स्ट carbocation में एल्काइल ग्रुप की संख्या ज्यादा होने के कारण इसका प्लस आई इफेक्ट ज्यादा डोमिनेट होता है।
अगर हम प्लस एच इफेक्ट की बात करें तो इसके लिए जो carbocation जिस पर पॉजिटिव चार्ज है उसके एडजेसेंट वाले कार्बन को कंसिडर करना पड़ेगा। अगर इस एडजेसेंट वाले कार्बन पर एक भी एच प्रेजेंट है और ये कार्बन sp3 hybridise है, ऐसी कंडीशन में हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट होगा नहीं, तो ये इफेक्ट एब्सेंट होगा। जैसे फर्स्ट carbocation में इस कार्बन के रिस्पेक्ट में ये अल्फा कार्बन होगा, बट इस अल्फा कार्बन पर डायरेक्टली जुड़ा हुआ एक भी एच ना होने के कारण इस carbocation से प्लस एच इफेक्ट शो नहीं हो सकता। अगर हम दूसरे वाले carbocation को कंसिडर करें तो इस carbocation के रिस्पेक्ट में ये अल्फा कार्बन होगा। हमारी रिक्वायरमेंट sp3 होने की थी, वो भी इससे फुलफिल हो रही है। दूसरा, इस पे कम से कम एक एच होना चाहिए था, यहाँ तीन एच है, तो इस वाले carbocation के थ्रू हाइपर कंजुगेशन की सारी कंडीशन फुलफिल हो रही है, इसमें हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट प्रेजेंट होगा। क्योंकि दोनों ही इफेक्ट इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट हैं, carbocation की हेल्प कर रहे हैं, इसमें इंडक्टिव इफेक्ट से हेल्प हो रही है, जबकि इसमें इंडक्टिव के साथ साथ हाइपर कंजुगेशन से हेल्प हो रही है। इसीलिए अगर इन दोनों carbocation की स्टेबिलिटी की बात करें तो सेकंड carbocation की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, क्योंकि इसमें दो इफेक्ट इसकी मदद कर रहे हैं। Example number five, example number five में जो फर्स्ट carbocation है इसमें प्लस इफेक्ट होगा और इसका जो प्लस इफेक्ट होगा कार्बन की संख्या ज़्यादा होने के कारण डोमिनेट होगा, जबकि सेकंड carbocation में प्लस इफेक्ट तो प्रेजेंट होगा बट इतना डोमिनेट नहीं होगा। अगर हम हाइपर कंजुगेशन की बात करें तो फर्स्ट carbocation में हाइपर कंजुगेशन प्रेजेंट होगा, क्योंकि इस कार्बन के एडजेसेंट जो अल्फा कार्बन है वो यहाँ पे तीन है और तीनों ही हमारी दो कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं कि ये अल्फा कार्बन sp3 hybridise है और इस पे कम से कम एक एच होना चाहिए था। टोटल यहाँ पे नाइन अल्फा एच के कारण हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट जो है वो डेवलप होगा। जबकि अगर हम सेकंड carbocation को देखें इसमें हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट तो होगा बट इसमें टोटल तीन अल्फा एच का हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट होगा। क्योंकि अभी हमने कहा था कि hyper conjugation effect alpha H की संख्या पर डिपेंड करता है, इसलिए फर्स्ट carbocation में हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट जो होगा वो ज़्यादा होगा। इसी कारण से इन दोनों carbocation में जो फर्स्ट carbocation है उसकी स्टेबिलिटी सेकंड वाले carbocation से ज़्यादा आ जाएगी। और उस video lecture में जब हाइपर कंजुगेशन की स्ट्रक्चर को ड्रॉ किया था तो उसमें इस अल्फा कार्बन के इस हाइड्रोजन और कार्बन के बीच के बॉन्ड को ब्रेक किया था और इसको ब्रेक करके यहाँ पे शिफ्ट किया था, जिससे इसकी हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर बनी थी। चूंकि इन स्ट्रक्चर को हम प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पर इसको दोबारा डिस्कस नहीं कर रहे हैं। बेसिकली हम ये बताना चाह रहे हैं कि इस प्रोसेस में जो अल्फा कार्बन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड होता है ये बॉन्ड ब्रेक होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो कार्बन हाइड्रोजन का ये बॉन्ड है इसकी स्ट्रेंथ भी इसमें रोल प्ले करेगी। तो अगर इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी तो ये इजीली ब्रेक नहीं होगा और उसका इफेक्टिवली प्लस एच इफेक्ट नहीं लगेगा।
एग्जाम्पल नंबर सिक्स, यहाँ पर हमारे पास दो तरह के carbocation दिए गए हैं। पहले वाले carbocation के अल्फा कार्बन पर तीन हाइड्रोजन प्रेजेंट है, जबकि दूसरे वाले carbocation के अल्फा कार्बन पर तीन ड्यूटेरियम एटम प्रेजेंट है। इस कारण से अगर इसकी स्ट्रेंथ को कंपैरिजन करें, जो सी एच बॉन्ड है उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ सी डी बॉन्ड से कम होती है और बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होने के कारण ही जो इसका सी एच बॉन्ड है वो जल्दी ब्रेक हो जाएगा। अगर सी एच बॉन्ड जल्दी ब्रेक होगा तो इसमें सी एच थ्री ग्रुप का जो प्लस एच इफेक्ट होगा वो इफेक्टिव होगा। इसीलिए इन दोनों carbocation में अगर स्टेबिलिटी की बात की जाए तो फर्स्ट नंबर का carbocation ज्यादा स्टेबल होता है। अब इस एग्जाम्पल के रिगार्डिंग एक चीज बहुत अच्छे से ये समझनी है कि अगर हम प्लस आई इफेक्ट की बात कर रहे हैं, ऐसी कंडीशन में जिस आइसोटोप का मास ज्यादा होता है उसका प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होता है, और अगर हम इसमें प्लस एच इफेक्ट की बात कर रहे हैं तो जिस बॉन्ड की स्ट्रेंथ कम होती है उसका प्लस एच इफेक्ट ज्यादा होता है। अब ध्यान में ये रखना है कि अगर हमारे पास हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट के साथ साथ उसमें प्लस आई भी इफेक्ट प्रेजेंट है तो ऐसी कंडीशन में जो भी रिजल्ट प्लस एच के थ्रू आ रहा है उसको ध्यान में रखना है। ऐसा क्यों करना है? क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया था कि प्लस एच इफेक्ट जो होता है वो प्लस आई से ज्यादा डोमिनेंट होता है। इस पूरे कॉन्सेप्ट के बेस पे अगर सिक्स नंबर एग्जांपल को वापस कंसिडर करें तो इसका जो सेकंड carbocation होता है उसमें सी डी थ्री का प्लस आई इफेक्ट ज्यादा है, जबकि फर्स्ट carbocation जो होता है उसमें सी एच थ्री का प्लस एच इफेक्ट ज्यादा है। और अभी हमने कहा कि अगर दोनों इफेक्ट प्रेजेंट है तो जो प्लस एच के कारण रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट डोमिनेंट होगा। इसीलिए इन दोनों में से ये वाला carbocation ज्यादा स्टेबल होगा क्योंकि इसके सी एच थ्री में सी एच बॉन्ड जल्दी टूटेगा और इसकी स्टेबिलिटी कम होगी क्योंकि इसके सी डी थ्री में सी डी बॉन्ड देरी से टूटेगा, उसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होगी जो इसके प्लस एच इफेक्ट को डिक्रीज कर देगी। अब बात करते हैं एल्काइल कार्बोकैटायंस की डिग्री की और उसकी स्टेबिलिटी की। सबसे स्मॉलेस्ट एक कार्बन का एल्काइल carbocation मिथाइल carbocation होता है और जैसे जैसे इसके एच को रिप्लेस करके मिथाइल ग्रुप को इंट्रोड्यूस करते हैं हमारे पास डिफरेंट एल्काइल carbocation की फॉर्मेशन होती है। इसमें डिग्री निकालने के लिए जिस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है ये कार्बन डायरेक्टली कितने कार्बन से जुड़ा हुआ होता है इसके बेस पे इसकी डिग्री निकाली जाती है। जैसे यहाँ पे ये carbocation जो है इसमें ये वाला कार्बन तीन कार्बन के साथ डायरेक्टली जुड़ा हुआ है, इसलिए इस वाले carbocation को हम तीन डिग्री carbocation या टर्शियरी carbocation कहते हैं। इसी तरह इसी तरह ये सेकेंड डिग्री carbocation या सेकेंडरी carbocation होगा, ये हमारे पास वन डिग्री carbocation या प्राइमरी carbocation होगा। अगर इन चारों की स्टेबिलिटी निकालनी है तो सबसे पहले हमको ये देखना है कि इसमें कहीं भी कंजुगेशन है या नहीं है, क्योंकि मेसोमेरिक इफेक्ट डोमिनेट होता है। सबसे पहले हम उसको देखेंगे। इन चारों में ही कंजुगेशन एब्सेंट है। इसके बाद अगर एल्काइल ग्रुप प्रेजेंट है इसका मतलब ये है कि इसमें एल्काइल ग्रुप का प्लस आई और प्लस एच दो ही इफेक्ट एप्लीकेबल होंगे। अब कौन से carbocation में कौन सा इफेक्ट है इसके लिए सबसे पहले ये देखेंगे कि हाइपर कंजुगेशन किस किस में है। हाइपर कंजुगेशन केस में अभी हमने देखा था कि जिस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है उसका एडजेसेंट कार्बन अल्फा कार्बन होता है। अगर इस पर एक भी हाइड्रोजन या उसका आइसोटोप प्रेजेंट है और अगर ये अल्फा कार्बन सैचुरेटेड यानी sp3 हाइब्रिडाइज है, ऐसी कंडीशन में उसमें हाइपर कंजुगेशन प्रेजेंट है। इसका मतलब ये हुआ इन चारों carbocation में से जो पहले तीन carbocation है उसमें हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट होगा। पहले में नाइन अल्फा एच का हाइपर कंजुगेशन होगा, दूसरे में सिक्स अल्फा एच का हाइपर कंजुगेशन है, तीसरे में थ्री अल्फा एच का हाइपर कंजुगेशन है और चौथे में हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट प्रेजेंट ही नहीं है। इसके बेस पर हमको अब इसमें इंडक्टिव इफेक्ट देखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इसमें अच्छा खासा अल्फा एच की संख्याओं में डिफरेंस है। इस कारण से इन चारों में सबसे ज्यादा स्टेबल थ्री डिग्री carbocation होगा, फिर सेकेंड डिग्री carbocation होगा और फिर वन डिग्री carbocation और सबसे लास्ट में हमारे पास मिथाइल carbocation हो जाएगा। Number third, mesomeric effect. Carbocation की स्टेबिलिटी में मेसोमेरिक इफेक्ट भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और मेसोमेरिक इफेक्ट के वीडियोस में हमने ऐसा देखा है कि अगर carbocation के एडजेसेंट कोई ऐसा ग्रुप या एटम है जिस पर लोन पेयर प्रेजेंट है, ऐसी कंडीशन में ये एटम अपना प्लस एम इफेक्ट शो करता है और प्लस एम के कारण ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, जिससे जेड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और कार्बन और जेड के बीच में डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाती है। बेसिकली इसमें होता क्या है, इसके प्लस एम इफेक्ट के कारण अब इस carbocation का ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है और कंप्लीट होने के कारण इन दोनों आरएस में से इस carbocation की आरएस ज्यादा स्टेबल होती है। एग्जाम्पल नंबर सेवन, इस एग्जाम्पल में इस carbocation के एडजेसेंट OH ग्रुप प्रेजेंट है जिसमें कि एटम ऑक्सीजन बनता है, यानी इस पर लोन पेयर प्रेजेंट है और अब ये ऑक्सीजन क्या करता है, अपना प्लस एम इफेक्ट शो करता है और प्लस एम इफेक्ट के कारण ये ऑक्सीजन इस carbocation को इलेक्ट्रॉन दे देता है। अगर हम टोटल इलेक्ट्रॉन की काउंट करें तो इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन सिक्स होते हैं, इसी कारण से carbocation इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है और जैसे ही इसमें ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, इसके कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाती है। चूंकि OH ग्रुप अपना एक लोन पेयर डोनेट कर चुका है, इसलिए ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और एक लोन पेयर इसमें बचा रह जाता है। अगर इस हिस्से के टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट करें तो तीन बॉन्ड हैं और हर बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन के कारण टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन, एक एलपी बचा हुआ है, तो इस हिस्से में टोटल इसके इलेक्ट्रॉन एट इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं। यानी जैसे ही OH ने अपना प्लस एम इफेक्ट शो करा है, इस carbocation का ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है, जिससे इसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। अब इस टाइप के carbocation की स्टेबिलिटी कितनी इंक्रीज होती है, इसको हम एग्जांपल नंबर एट से बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। इस एग्जांपल में पहले वाले carbocation में इस कार्बन के एडजेसेंट NH2 ग्रुप है जिस पर लोन पेयर प्रेजेंट है और इस carbocation में ये कार्बन के ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज है ये तीनों बेंजीन रिंग के एडजेसेंट है, यानी इस carbocation में ये पॉजिटिव चार्ज बेंजीन रिंग के अंदर माइग्रेट कर सकता है। अगर हम इसकी टोटल आरएस की बात करें तो इसमें तीनों बेंजीन के माइनस एम इफेक्ट के कारण इसमें टोटल आरएस टेन आरएस बनती है।
और प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में हमने ये भी देखा है किसी कंपाउंड में जितनी ज़्यादा उसकी आरएस होती है उतनी ज़्यादा उसकी स्टेबिलिटी होती है, क्योंकि जब आरएस की संख्या ज़्यादा होती है तो इस कारण से उसमें रेजोनेंस एनर्जी ज़्यादा होती है। क्योंकि रेजोनेंस एनर्जी एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, इसलिए मॉलिक्यूल बहुत सारी एनर्जी रिलीज करके स्टेबिलिटी को गेन कर लेता है। इसका मतलब ये है, अगर इन दोनों में carbocation की स्टेबिलिटी का कंपैरिजन करें, इसमें केवल दो आरएस बन रही है, इसमें टेन आरएस बन रही है, तो इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा आनी चाहिए। दूसरा, ये एरोमेटिक सिस्टम भी है, इसलिए इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा आनी चाहिए। बट यहाँ पे सरप्राइजिंग जो रिजल्ट आता है, इन दोनों carbocation में से जो फर्स्ट carbocation है इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा आती है। अब इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा आने का मेन रीज़न क्या है? मेन रीज़न ये है कि इस टाइप के जब प्लस एम लगता है तो उसमें carbocation का ऑक्टेट पूरा हो जाता है, जबकि यहाँ पे टेन आर एस में से ऐसी कोई भी आर एस नहीं होती जिसमें इसका ऑक्टेट पूरा हो, क्योंकि अभी यहाँ पॉजिटिव चार्ज है। जैसे ही पॉजिटिव चार्ज बेंजीन के अंदर माइग्रेट करता है, अगेन कार्बन पॉजिटिव बनता है, और कभी भी कार्बन पॉजिटिव हो तो उसमें सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी कि इसकी जो टेन आर एस होती है उसमें किसी का भी ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता। इसी कारण से इन दोनों carbocation में फर्स्ट carbocation ज़्यादा स्टेबल होता है। इस टाइप का प्लस एम इफेक्ट जो होता है वो दो बातों पर डिपेंड करता है। पहली चीज होती है ऑर्बिटल का साइज, दूसरी चीज होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अगर मान लो हमारे पास एक carbocation है जिसके एडजेसेंट में OH ग्रुप है, और इसी तरह से एक carbocation है जिसके एडजेसेंट में SH ग्रुप है। अगर हम इसमें लोन पेयर की बात करें तो जो ऑक्सीजन का लोन पेयर होता है वो इसके टू पी ऑर्बिटल में होता है, जबकि सल्फर का लोन पेयर उसके थ्री पी ऑर्बिटल में होता है, और सभी तरह के carbocation में टू पी ऑर्बिटल एम्प्टी होता है। अगर अब इस carbocation को देखें तो फर्स्ट नंबर के carbocation में पार्टिसिपेट करने वाले एटम के ऑर्बिटल का साइज ऑलमोस्ट इक्वल है, यानी कि इसमें मिसमैचिंग कम है, जबकि इसमें मिसमैचिंग ज़्यादा है। और चूंकि जिसमें मिसमैचिंग कम होगी उसमें इफेक्टिवली प्लस एम लगेगा। इसी कारण से हम कह सकते हैं कि जो OH ग्रुप होगा उसका plus M effect SH group से ज़्यादा डोमिनेंट होगा, और इसी कारण से फर्स्ट carbocation की स्टेबिलिटी सेकंड से ज़्यादा आ जाएगी। अब मान लो हमारे पास कोई ऐसा carbocation है जिसमें ऑर्बिटल का साइज बिल्कुल सेम आ रहा है, ऐसी कंडीशन में हमको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कंसीडर करनी पड़ेगी। जैसे एग्जांपल नंबर टेन में हमारे पास टोटल तीन carbocation है। पहले वाले carbocation में कार्बन के एडजेसेंट NH2 ग्रुप है, दूसरे में OH ग्रुप है, और तीसरे में कार्बन के एडजेसेंट F ग्रुप है। अगर इनके ऑर्बिटल की बात की जाए तो carbocation में हमेशा टू पी ऑर्बिटल खाली होता है, NH2 का लोन पेयर टू पी में होता है। इसी तरह OH और F, F एटम का भी लोन पेयर टू पी ऑर्बिटल में होता है। यानी इन तीनों ही एग्जाम्पल में ऑर्बिटल में लिस्ट मिसमैचिंग है, यानी ऑलमोस्ट इनके ऑर्बिटल सेम साइज के हैं। अगर ऐसी कंडीशन है तब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखी जाती है। जिस एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है वो एटम अपना लोन पेयर जल्दी दे पाता है। अगर इन तीनों में अगर लोन पेयर कंटेनिंग एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को कंसिडर करें तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की आती है, फिर ऑक्सीजन की आती है और फिर नाइट्रोजन की आती है। इसका मतलब ये है कि अगर ऑर्बिटल के साइज लगभग बराबर हो रहे हैं, ऐसी कंडीशन में नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होने के कारण वो अपना लोन पेयर जल्दी डोनेट कर देगा। या हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर इनका प्लस एम का कंपैरिजन करा जाए तो एन एच टू का प्लस एम ओ एच से ज़्यादा होता है और ओ एच का प्लस एम एफ से ज़्यादा होता है। इसी कारण से इन तीनों carbocation में अगर स्टेबिलिटी की बात की जाए तो एन एच टू वाला carbocation ज़्यादा स्टेबल होगा और सबसे लीस्ट वो carbocation होगा जिसके एडजेसेंट फ्लोरीन एटम है। एग्जाम्पल नंबर 11, इस एग्जाम्पल में हमारे पास दो तरह के carbocation दिए हुए हैं। अगर फर्स्ट carbocation को देखें और इस carbocation के एडजेसेंट कार्बन पर एक कार्बन है जो कि एस पी थ्री हाइब्रिडाइज है और उस पर एक एच प्रेजेंट है, यानी कि इस carbocation में एक अल्फा एच का हाइपर कंजुगेशन इफेक्ट डेवलप होगा और इसी तरह से इसका जो रेस्ट पार्ट होगा वो इसको प्लस आई के थ्रू इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा। अगर सेकंड carbocation को देखें तो ये carbocation बेंजीन के न्यूक्लियस के एडजेसेंट है और ये बेंजीन का कार्बन एस पी टू हाइब्रिडाइज है। इसका मतलब ये है बेंजीन इसमें इलेक्ट्रॉन को डोनेट करके अपना प्लस एम इफेक्ट शो करती है। अगर दोनों को कंपैरिजन करें तो पहले वाले carbocation में प्लस एच के साथ साथ प्लस आई इफेक्ट प्रेजेंट है जो इसकी स्टेबिलिटी को इंक्रीज कर रहा है, जबकि सेकंड carbocation में स्टेबिलिटी प्लस एम से इंक्रीज हो रही है। इन तीनों में प्लस एम इफेक्ट ज़्यादा डोमिनेंट होता है, इसीलिए इन दोनों carbocation की अगर स्टेबिलिटी की बात की जाए तो सेकंड carbocation फर्स्ट carbocation से ज़्यादा स्टेबल होगा। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि इसका जो पॉजिटिव चार्ज है वो लोकलाइज होता है, जबकि इसका पॉजिटिव चार्ज डीलोकलाइज होता है और डीलोकलाइज होने के कारण इससे टोटल फोर आर एस बनती हैं और इस कारण से इस कंपाउंड की स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। एग्जाम्पल नंबर 12, ये एग्जाम्पल एग्जाम्पल नंबर 11 के पैरेलल एग्जाम्पल है। अब पैरेलल एग्जाम्पल क्यों है? अगर हम फर्स्ट carbocation को देखें तो carbocation और डबल बॉन्ड के बीच में सिंगल बॉन्ड की दूरी है। इसी तरह इस वाले carbocation में भी carbocation और डबल बॉन्ड के बीच में सिंगल बॉन्ड का सेपरेशन था, तो ऐसी कंडीशन रेजोनेंस की कंडीशन होती है। यहाँ पर बेंजीन ने अपना प्लस एम शो किया था, यहाँ पे इस कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन ने अपना प्लस एम शो करेगा। इस कारण से इसमें जो पॉजिटिव चार्ज होगा वो डीलोकलाइज हो जाएगा और डीलोकलाइज पॉजिटिव चार्ज होने के कारण इस carbocation की दो आर एस बनेगी, जबकि इस carbocation में केवल दो तरह के इफेक्ट होंगे। पहला तो इन दो अल्फा एच के कारण इसमें प्लस एच इफेक्ट होगा और इसी तरह से इस इथाइल ग्रुप के कारण इसमें प्लस आई इफेक्ट होगा, जबकि फर्स्ट वाले carbocation में इस डबल बॉन्ड के कारण प्लस एम इफेक्ट होगा। अगर इन दोनों की स्टेबिलिटी की बात करें तो प्लस एम इफेक्ट डोमिनेंट होने के कारण इन दोनों carbocation में से वेरी फर्स्ट carbocation सेकंड के कंपैरिजन में ज्यादा स्टेबल होगा। एग्जाम्पल नंबर 13, इस एग्जाम्पल में एल्कीन के इन दोनों कार्बन पर अगर पॉजिटिव चार्ज हो तो ऐसे carbocation को हम विनाइलिक carbocation कहते हैं, और अगर एल्कीन के डबल बॉन्ड के जस्ट आगे वाले कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज हो ऐसे वाले carbocation को हम एलाइलिक carbocation कहते हैं। अब इन दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस ये आता है ये सेकंड carbocation यानी एलाइलिक carbocation रेजोनेंस शो कर सकता है क्योंकि इसमें पॉजिटिव चार्ज और डबल बॉन्ड के बीच में सिंगल बॉन्ड का सेपरेशन है। बट अगर हम विनाइलिक carbocation की बात करें तो इसमें कभी भी रेजोनेंस पॉसिबल नहीं हो पाता। ऐसा क्यों है? ऐसा इनके ऑर्बिटल की स्ट्रक्चर के कारण है। अगर हम एलाइलिक carbocation को देखें तो इस कार्बन का जो टू पी ऑर्बिटल होगा वो इस sp2 और इस sp2 के बिल्कुल पैरेलल होगा और पैरेलल ऑर्बिटल ही रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर हम इस carbocation को देखें तो इसमें जो पी ऑर्बिटल होंगे वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे यानी ऑर्थोगोनल पोजीशन में होंगे, इसलिए इस फर्स्ट carbocation का जो चार्ज होगा वो लोकलाइज चार्ज होगा, जबकि एलाइलिक carbocation का जो पॉजिटिव चार्ज होगा वो डीलोकलाइज होगा। इसीलिए इन दोनों carbocation में से जो सेकंड carbocation होता है उसकी स्टेबिलिटी रेजोनेंस के कारण ज्यादा आती है। एग्जाम्पल नंबर 14, यहाँ पे हमारे पास दो तरह के विनाइलिक carbocation दिए गए हैं और दोनों carbocation में सबसे बड़ा डिफरेंस है मिथाइल ग्रुप का। अगर इन दोनों में कॉमन फैक्टर को देखें, दोनों में ही पॉजिटिव चार्ज डबल बॉन्ड के ऊपर है। ऐसी कंडीशन में ऐसा positive charge orthogonal p orbital के कारण रेजोनेंस शो नहीं कर सकता, यानी दोनों में ही पॉजिटिव चार्ज लोकलाइज होगा। डिफरेंस सिर्फ डेवलप होगा इस मिथाइल ग्रुप के कारण। ये मिथाइल ग्रुप क्या करेगा, इस पॉजिटिव चार्ज को अपने प्लस आई इफेक्ट के थ्रू इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा। इसलिए इस वाले carbocation में जो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी होगी या डेफिशिएंसी होगी वो दूर हो जाएगी और इसीलिए इन दोनों carbocation में से carbocation जो सेकंड होगा इस carbocation की स्टेबिलिटी प्लस आई के थ्रू ज्यादा आएगी। एग्जाम्पल नंबर 15, इस एग्जाम्पल में हमारे पास एलाइलिक carbocation दिया हुआ है। ये एलाइलिक इसलिए है क्योंकि इसका पॉजिटिव चार्ज एल्कीन के सी डबल बॉन्ड सी के जस्ट आगे वाले कार्बन पे है और यहाँ पे एलाइलिक carbocation की डिग्री को सेम उसी तरीके से निकाल सकते हैं जिस तरह से अभी हमने एल्काइल carbocation में निकाली थी। यानी कि ये कार्बन जो होगा जिसपे पॉजिटिव चार्ज है ये सिंगल कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसे हम 1 डिग्री एलाइलिक carbocation कह सकते हैं। और इसी तरह सेकंड जो carbocation है इसमें ये पॉजिटिव चार्ज वाला कार्बन दो कार्बन से जुड़ा होने के कारण ये हमारे पास सेकेंड डिग्री एलाइलिक carbocation होगा। अब दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है? दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस है यहाँ पर मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है, इसमें मिथाइल ग्रुप एब्सेंट है। और कॉमन चीज क्या है, दोनों में ये पॉजिटिव चार्ज जो है वो डबल बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में है, इसलिए दोनों का जो मेसोमेरिक इफेक्ट होगा वो तो इसमें कॉमन चला जाएगा। इसका मतलब ये है इन दोनों carbocation की स्टेबिलिटी को मेसोमेरिक के बेस पे डिसाइड नहीं किया जा सकता, वो दोनों में कॉमन है, दोनों में सेम पावर का है। अब हमको ये देखना पड़ेगा जो इस carbocation में ये मिथाइल ग्रुप है इसका कौन सा इफेक्ट होगा। अगर मिथाइल ग्रुप का डोमिनेंट इफेक्ट देखें, क्योंकि ये carbocation के एडजेसेंट वाले कार्बन पर यहाँ पर H प्रेजेंट है, तो इसका जो डोमिनेंट इफेक्ट होगा वो प्लस एच होगा, इसके साथ साथ इसका प्लस आई इफेक्ट होगा। इसका मतलब फर्स्ट carbocation में केवल मेसोमेरिक था, सेकंड carbocation में मेसोमेरिक के साथ साथ हाइपर कंजुगेशन और इंडक्टिव तीनों इफेक्ट से स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी, इसलिए जो सेकेंड डिग्री एलाइलिक carbocation होगा उसकी स्टेबिलिटी 1 डिग्री एलाइलिक carbocation से ज्यादा आएगी। तो गाइज आई होप आपने आज इस video lecture में carbocation की स्टेबिलिटी यानी पार्ट फर्स्ट को बहुत अच्छे से सीखा और देखा होगा।
वीडियो के इस पार्ट में टोटल एट क्वेश्चंस आपको दिए जा रहे हैं, जिसमें से फर्स्ट फोर क्वेश्चंस आपके डिवाइस की स्क्रीन पर डिस्प्ले हो चुके हैं। इनका स्क्रीनशॉट लेकर या फिर वीडियो को स्लो डाउन करके इन सभी एट क्वेश्चंस को सोल्व करना है और आंसर को मैच करना है। आई होप आपने क्वेश्चन को सोल्व करे होंगे। These are the answers. इसी तरह अब आपके डिवाइस की स्क्रीन पर नेक्स्ट फोर क्वेश्चन डिस्प्ले हो चुके हैं, इनको भी वीडियो को पॉज या स्लो डाउन करके सोल्व करके आंसर को मैच करना है। आई होप आपने सभी क्वेश्चन को सोल्व करा होगा। These are the answers. I hope आपके सभी क्वेश्चंस करेक्ट हुए होंगे। इन क्वेश्चंस के रिगार्डिंग या फिर वीडियो में किसी भी एग्जांपल के रिगार्डिंग आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगले video lecture में हम लोग carbocation की स्टेबिलिटी का सेकंड पार्ट यानी बेंजाइल carbocation की स्टेबिलिटी को फोकस करेंगे।